1936-37 में जब शिव बाबा ब्रह्मा बाबा के तन में आए, उस समय साइंस ने मनुष्यों को इतने साधन नहीं दिए थे, साइंस के इतने आविष्कार नहीं हुए थे, इतनी तरक्की नहीं थी। बाबा ने ब्रह्मा तन में प्रवेश होकर हम ब्राह्मणों को रचा, सत्युग की स्थापना का कार्य प्रारंभ हुआ, हमारी तपस्या शुरू हुई और उधर विज्ञान ने फिर साधन उपलब्ध कराने शुरू कर दिए और स्थापना का कार्य भी आगे बढ़ा। और धीरे-धीरे उस समय जो साधक थे, तपस्वी थे, ब्रह्मा बाप, जगदम्बा माँ, हमारी सभी दादियां, इन्होंने बहुत अच्छी साधना की, बहुत अच्छी तपस्या की। आगे बढ़ते गए, साधन मिलते गए, लेकिन हमारी दादियां, हमारे वरिष्ठ भाई बहनें इन साधनों में वो लिप्त नहीं हुए, इसमें वो आसक्त नहीं हुए। और जैसे जैसे और साइंस साधन देती गई, वस्तु पदार्थ नई नई प्रकार की चीजें जैसे जैसे बनती चली गई, तो जो तो पक्के साधक थे वो तो इनके वशीभूत नहीं हुए, और जो कच्चे थे बाबा के बच्चे वो इनके वशीभूत होने लगे, इनमें लिप्त होने लगे। और लौकिक पढ़ाई आज हम विद्यार्थियों को देखते हैं कि वो भी जब इन साधनों में, चीजों में लिप्त हो जाते हैं तो नहीं पढ़ सकते हैं, उनकी एकाग्रता भंग होती जा रही है। और ईश्वरीय पढ़ाई पढ़ने वाले जो ईश्वरीय विद्यार्थी हैं वो भी अगर इन साधनों में लिप्त होते हैं तो वो भी पढ़ाई ठीक से नहीं पढ़ सकते हैं, उनका योग नहीं लगता है। तो बहुत हैं ऐसे जो इनमें आसक्त होते गए और उनका ज्ञान और योग वो छूटता चला गया। और बहुत सारे ऐसे हैं बाबा के बच्चे जो ज्ञान योग कर तो रहे हैं, किंतु उनकी ये जो साधना है वो साधनों पर आधारित चल रही है। कैसे? अगर तो अच्छा पैसा कमा रहे हैं, घर बार बहुत अच्छा है, उनके पास कोठी है, अच्छे पदार्थ हैं खाने पीने के लिए और रहने के लिए, खाने पीने के लिए, तन पर डालने के लिए बढ़िया बढ़िया कपड़े हैं, घर में अच्छा फर्नीचर है, कार है, रेड लाइट है, म्यूजिक बजता है, गीत बजते हैं, सब प्रकार के साधन उपलब्ध हैं, शरीर भी ठीक है, तो साधना बहुत अच्छी है।
और बाबा कहते हैं कि साधन निमित्त मात्र हैं, अगर इन पर आपकी साधना आधारित है तो समझो जैसे रेत के फाउंडेशन पर बिल्डिंग खड़ी है। जैसे ही ये साधन हिलेंगे, ये जो कच्चे पक्के तपस्वी हैं, साधक हैं, इनकी साधना भी हिल जाएगी। तो आज बाबा कह रहे हैं, सतगुरु हमें वरदान दे रहे हैं कि आप सच्चे साधकों की साधना इन साधनों पर आधारित नहीं होनी चाहिए। अंत में विनाश के समय आपको ये कोई भी साधन उपलब्ध नहीं होंगे। तो साधना जो है वो स्व परिवर्तन कराएगी और साधना ही विश्व परिवर्तन का आधार है। साधना से ही स्थिति बनेगी। साधना से ही बाबा कह रहे हैं कि आप सर्वगुण संपन्न, संपूर्ण निर्विकारी बनेंगे। तो इन साधनों का आधार छोड़ते जाओ। अगर साधनों को यूज करते भी हो ईश्वरीय सेवाओं में, तो बाबा बार बार कहते हैं कि अपने ऊपर बहुत बहुत अटेंशन दो। क्या आप इनमें लिप्त तो नहीं होते जा रहे हो, आप इनमें फंसते तो नहीं जा रहे हो। देखते हैं ना, बहुत सारे भाई बहनें ऐसे हैं, एक मोबाइल, छोटा सा मोबाइल है, उसमें सारी दुनिया समाई हुई है, उसमें ही इतने लिप्त हो गए हैं ये 24 घंटे वो मोबाइल उनके साथ रहता है और ना ज्ञान अच्छे से बुद्धि में जा रहा है, समझ में बैठ रहा है, और ना ही वो बाबा को याद कर सकते हैं। घड़ी घड़ी ट्रेन ट्रेन होती है, व्हाट्सएप क्या मैसेज आया है उसको बार बार देखते हैं, फिर उस मैसेज का रिस्पॉन्ड करते हैं, बीच में फोन कॉल्स आती हैं, थोड़ी देर याद में बैठते हैं, फिर सोचते हैं चलो यूट्यूब पर कुछ देख लेते हैं, फेसबुक खोल लेते हैं। तो साधना कैसी हो गई है, आधारित हो गई है ना, साधनों पर आधारित भी है और साधनों के कारण वो साधना अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं। तो बाबा कह रहे हैं यूज करो, सेवा अर्थ यूज करो, स्वकल्याण अर्थ यूज करो, किंतु इनमें टू मच फंस नहीं जाओ। तो आज का बाबा का ये बहुत सुंदर वरदान है हम सब बच्चों के प्रति।
बाबा कल्याणकारी हैं, रहम दिल हैं, हमारा भला चाहते हैं। बाबा चाहते हैं कि मेरे बच्चे बहुत बहुत आगे बढ़ें, ये सतयुग में ऊंच पद के अधिकारी बने। और बाबा ये जानते हैं त्रिकालदर्शी, ये साधन, इसमें ये बच्चे धीरे धीरे फंसते जा रहे हैं, क्योंकि अभी तो साइंस ने बहुत कुछ दिया है। थर्टी सिक्स थर्टी सेवन में तो कुछ भी नहीं था, आज के समय तो बहुत चमक धमक है। तो बीके जो हैं वो भ्रमित हो गए हैं। तो बाबा कह रहे हैं भ्रमित नहीं होना, इनके जाल में फंसना नहीं। तो ये बैलेंस है, यूज करना लेकिन इनसे अपने को डिटैच रखना। तो आपकी साधना, उसके ऊपर आपको विशेष अटेंशन देना है।